कहानी उस दौर की है जब भारत पर अंग्रेजों का राज था। Bheem के कबीले से एक दस माइनस बारह साल की लड़की माली को अंग्रेज उठाकर दिल्ली ले जाते हैं। इस बच्ची को छुड़ाने के लिए Bheem दिल्ली पहुंच जाता है। ये खबर अंग्रेजों को लग जाती है। अब देखिए आगे। एक बार वे आदिलाबाद तेलंगाना में के जंगल में जाते हैं और वहां गोंडा नाम के आदिवासी लोगों को देखते हैं। फिर वे उनकी मल्ली नाम की लड़की को चुरा कर अपने साथ दिल्ली ले जाते हैं। उस ट्राइब के मुखिया Bheem को जब इस बात का पता चलता है तो वह गुस्से से भर उठता है। वह मल्ली को बचाने की कसम खाता है। फिर वह अख्तर नाम के मुस्लिम की फेक आइडेंटिटी बनाकर दिल्ली के लिए निकल पड़ता है। उसके साथ लच्छू नाम का एक युवक भी जाता है जो उसे गाइड करता है। उधर हैदराबाद के निज़ाम को इस घटना की खबर मिलती है और Bheem की प्रतिज्ञा के बारे में भी पता चला है। वह अंग्रेजों का चापलूस था, इसलिए वह स्कॉट और कैथरीन को बता देता है कि Bheem उनसे बदला लेने के लिए निकल पड़ा है। लेकिन कैथरीन को इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। वह रामा राजू नाम के पुलिस अफसर को बुलाती है और Bheem को खत्म करने के मिशन पर भेज देती है। राजू अपने अंकल के साथ आज़ादी के सम्मेलनों में जाने लगता है ताकि Bheem का पता लगा सके। एक दिन राजू को पता चलता है कि लच्छू Bheem का साथी है। वह उससे दोस्ती करता है ताकि Bheem तक पहुंच सके। लेकिन जब लच्छू को पता चलता है कि राजू पुलिस अफसर है तो वह भाग जाता है। इसी दौरान संयोग से राजू और Bheem की मुलाकात हो जाती है, लेकिन दोनों ही एक दूसरे की ट्रू आइडेंटिटी को नहीं जानते थे। वास्तव में वे ट्रेन हादसे के शिकार एक बच्चे की मदद कर रहे थे। वहीं उनकी मुलाकात होती है जो दोस्ती में बदल जाती है। एक दिन Bheem राजू से कहता है कि उसे जेनी पसंद है। जेनी स्काउट की भतीजी थी। ये सुनकर राजू Bheem की मुलाकात जेनी से करवा देता है, लेकिन Bheem तो जेनी के जरिए स्कॉट के घर तक पहुंचना चाहता था ताकि मल्ली को छुड़ा सके। एक दिन जेनी Bheem को स्कॉट के रेजिडेंस पर ले जाती है। Bheem चुपके से उस कमरे में पहुंच जाता है जहां मल्ली को बंदी बनाकर रखा गया था। वे उसे छुड़ा कर ले जाने का प्रॉमिस करता है। उधर राजू लच्छू को खोज लेता है, फिर उससे Bheem का पता पूछने लगता है, लेकिन लच्छू उसे एक क्रेट नाम के सांप से डसवा देता है और कहता है कि अब तुम नहीं बच सकते, क्योंकि उस सांप के दंश का इलाज कोई गोंड ही कर सकता है। राजू किसी तरह लड़खड़ाता हुआ Bheem के पास जाता है और उससे कहता है कि उसे क्रेट ने डस लिया है। राजू कुछ जड़ी बूटियों से उसे ठीक कर देता है। इससे राजू समझ जाता है कि वही Bheem है, लेकिन Bheem बिना पूछे दोस्त समझकर उसे अपने मिशन के बारे में सब कुछ बता देता है। उसे अभी पता नहीं होता कि राजू अंग्रेजों का पुलिस अफसर है।
अगले दिन Bheem अपने दोस्तों के साथ कुछ जंगली जानवर लाता है और स्कॉट के घर पर छोड़ देता है। इससे चारों ओर अफरा तफरी मच जाती है। Bheem स्कॉट के आदमियों को मारने लगता है, लेकिन तभी राजू आ जाता है और कहता है कि स्कॉट ने कहा है कि अगर तुमने हथियार नहीं डाले तो वह अभी मल्ली को शूट कर देगा। ये सुनकर Bheem मजबूरन रुक जाता है और स्कॉट के सिपाही उसे पकड़ लेते हैं। Bheem के प्लान को असफल करने के लिए राजू को प्रमोशन दे दी जाती है, लेकिन उसे बहुत पछतावा हो रहा था। वास्तव में वह भी आज़ादी के लिए लड़ रहा था और पुलिस में इसलिए आया था ताकि एक दिन अफसर बने और अंग्रेजों के हथियारों पर कब्जा कर सके। आगे दिन Bheem को जनता के सामने कोड़े मारने का ऑर्डर दिया जाता है। राजू ने उसे बहुत समझाया कि स्कॉट से माफ़ी मांग ले, लेकिन Bheem कहता है कि इससे पहले वह मरना पसंद करेगा। फिर सिपाही उसे कोड़े मारने लगते हैं, लेकिन Bheem आज़ादी का गीत गाने लगता है। इससे वहां कड़ी जनता भड़क उठती है और विद्रोह कर देती है। राजू स्कॉट से कहता है कि Bheem को चुपचाप एक जगह ले जाकर गोली मार देते हैं, लेकिन यह उसका Bheem को बचाने का प्लान था। स्कॉट के आदमी Bheem को गुप्त जगह ले जाते हैं। पीछे से राजू मल्ली को छुड़ा कर ले जाता है। इस दौरान उसकी स्कॉट के लोगों से लड़ाई होती है और वह जख्मी भी हो जाता है। दूसरी तरफ Bheem भी खुद को आज़ाद कर लेता है, लेकिन जब वह राजू के साथ मल्ली को देखता है तो उसे लगता है कि वह मल्ली की हत्या करने वाला है, इसलिए वह राजू के सिर पर चोट करता है, जिससे राजू बेहोश होकर गिर जाता है और Bheem मल्ली को लेकर वहां से निकल जाता है। होश आने पर राजू को स्कॉट के सिपाही अरेस्ट कर लेते हैं। कुछ महीने बीत जाते हैं। Bheem मल्ली के साथ हाथरस में रह रहा था। एक दिन वहां पुलिस आती है, लेकिन राजू की पत्नी सीता उनसे झूठ बोल देती है कि वहां स्मॉल पॉक्स चेचक फैला हुआ है। ये सुनकर वे जल्दी से वहां से चले जाते हैं। सीता Bheem के बारे में नहीं जानती थी। वह उसे बताती है कि राजू वास्तव में अंग्रेजों की जासूसी करने के लिए पुलिस में भर्ती हुआ था। एक दिन वह उनके गोला बारूद पर कब्जा करना चाहता है। ये सुनकर Bheem को अपनी गलती का एहसास होता है। वह अपने दोस्त राजू को बचाने के लिए तैयार हो जाता है। इसके बाद Bheem स्कॉट की बैरक पर जाता है और वहां बंदी राजू को छुड़ा लेता है। वे दोनों बहुत से सोल्जर्स से लड़ते हैं और जंगल में भाग जाते हैं। रात को वे वापस बैरक में आते हैं और एक जलती हुई मोटरसाइकिल स्काउट की बैरक की तरफ छोड़ देते हैं। वहां बहुत सा गोला बारूद रखा हुआ था, इसलिए बाइक के टकराने से वहां भयंकर विस्फोट होता है, जिसमें कैथरीन समेत कई अंग्रेज मारे जाते हैं। स्कॉट भी घायल हो गया था। राजू Bheem को राइफल देता है और स्कॉट को मारने के लिए कहता है।
स्कॉट गिड़गिड़ाता है लेकिन Bheem उसे गोली मार देता है। अंत में राजू इनाम के तौर पर Bheem से उससे कुछ मांगने के लिए कहता है। Bheem कहता है कि उसकी ट्राइब को एजुकेशन दी जाए। राजू इसके लिए तैयार हो जाता है। वीडियो समाप्त हुआ। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर कर देना। अगर वीडियो में कुछ भी गलत लगा हो तो कमेंट कर देना। ऐसे ही वीडियो के लिए हमें फॉलो और सब्सक्राइब कर लेना। धन्यवाद। Thank you very much.